Hello my dear students, target with alok online institute के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर मैं gd pandey आप सभी का बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन करता हूं। प्यारे छात्रों, आज खुशी का दिन है। खुशी का दिन इसलिए है क्योंकि रिजल्ट आ चुका है। जी हाँ, हालांकि थोड़ा लेट आया, बड़ा संघर्ष करना पड़ा, बड़ी समस्याएं आपको झेलनी पड़ी होंगी, लेकिन कोई बात नहीं। जिस दिन कुछ अच्छा हो, परिणाम आए, उस दिन हमें उन तमाम संघर्षों, तमाम परेशानियों को एक साइड करके रख देना चाहिए जो उस परिणाम की यात्रा तक पहुंचने में हमने झेली हैं। जी हाँ बच्चों, 2016 के UPSSSC JE का रिजल्ट आ चुका है और अब फाइनल सिलेक्शन हो चुका है बच्चों का और अतिशीघ्र उनको ज्वाइनिंग मिल जाएगी। मैं ऐसी उम्मीद करता हूं, ऐसी आशा करता हूं सरकार की संस्थाओं से कि अब बच्चों को और इंतजार न कराएं। बच्चे ऑलरेडी बहुत इंतजार कर चुके हैं। सन 2016 से 2023, ये 6-7 साल का जो समय है वो कैसे बीतता है एक प्रतियोगी छात्र का, उसे या तो एक प्रतियोगी छात्र समझ सकता है या उससे जुड़े हुए लोग, चाहे उसके परिवार के लोग हों, चाहे वो शिक्षक लोग हों जो उसके साथ हमेशा कनेक्टेड रहते हैं, ये वही लोग समझ सकते हैं। खैर, आज उन नेगेटिव बातों को क्या ही किया जाए, लेकिन आज खुशी का दिन है, अच्छा दिन है। 2016 के UPSSSC JE का रिजल्ट आ चुका है। रिजल्ट मैं आपको दिखा दूं। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ चयन सेवा आयोग, इस नाम को तो आपने पिछले 6-7 सालों में बार-बार पढ़ा होगा। पिकअप भवन तृतीय तल गोमती नगर लखनऊ ने 21 जनवरी 2023 को सारा रिजल्ट जो है वो जारी कर दिया है। मुझे पूरी उम्मीद है कि रिजल्ट आप देख चुके होंगे और अगर नहीं देखे हैं तो रिजल्ट जल्दी से देख लीजिए, और अगर आपका सिलेक्शन हो गया है तो आप कमेंट सेक्शन में नीचे बता भी सकते हैं। मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल की कम वैकेंसी थी, सिविल की अधिक वैकेंसी थी। अब रिजल्ट आ चुका है। मैं दो चीजें रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अनुरोध करना चाहूंगा हाथ जोड़ करके इस तमाम सारे सरकारी संस्थानों से जो लोग परीक्षा कराने के लिए जिम्मेदारी लेते हैं, इतना लंबा रिजल्ट अनाउंस करने में कितने सारे छात्रों के साथ बड़ी समस्याएं आती हैं, टूट जाते हैं लड़के, मैंने देखा बात करते हुए। तो 2016 के में अगर कोई वैकेंसी आ रही है तो उसका रिजल्ट 2023 में आए, बड़ा दुखद है। आप एग्जाम जल्दी जल्दी करा दीजिए, बल्कि नोटिफिकेशन देने और एग्जाम कराने के बीच अच्छा खासा गैप ले लीजिए, बच्चा प्रिपेयर हो पाए, लेकिन एग्जाम हो जाए तो रिजल्ट जल्दी आ जाए, ताकि फिर वो बच्चा ना उस संशय में ना रहे कि आगे हमें करना क्या है। अब 2016 की UPSSSC JE में जो बच्चा सेलेक्ट नहीं होगा, क्या वो जीवन में कुछ अच्छा नहीं कर पाएगा? बिल्कुल अच्छा कर पाएगा। आप आईएएस नहीं की नौकरी नहीं क्रैक कर पाए, आप डीएम नहीं बन पाए, आपका लक्ष्य था डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट बनना, तो क्या आप जीवन में कुछ अच्छा नहीं कर सकते? बहुत अच्छा कर सकते हैं। आप आईआईटी नहीं क्रैक कर पाए तो हो सकता है आप एक ऐसी कंपनी चलाएं जिसमें कि आईआईटी के क्रैक किए हुए न जाने कितने टॉपर्स आपके यहाँ काम करते हों।
तो ये बहुत महत्वपूर्ण नहीं है कि आप किसी एग्जाम, किसी परीक्षा, किसी नौकरी से बंध करके ही कुछ बड़ा कर सकते हैं जीवन में। अगर आप में क्षमताएं हैं, आप ऊर्जावान व्यक्ति हैं, अपनी इच्छा शक्ति से कुछ भी हासिल कर सकते हैं आप। लेकिन ये दुखद है कि आप किसी एक परीक्षा में सिलेक्शन लेने के लिए 6-7 साल अटके हुए हैं कि क्या होगा, होगा कि नहीं होगा, क्या करें क्या ना करें, दुविधा की स्थिति आपके मन में जो बनी हुई है। तो सभी सरकारी संस्थाओं से, चाहे लोक सेवा आयोग हो, चाहे UPSSSC अधीनस्थ सेवा चयन आयोग हो, चाहे कोई भी सरकारी डिपार्टमेंट हो जो कि इस बात की जिम्मेदारी लेता है वैकेंसी निकालने की और उन्हें एग्जाम्स कराने की, वो जल्दी से जल्दी अगर करा दिया करा दें तो बच्चों को बड़ा हेल्प मिल जाएगा। खैर, ये शिकायतें तो चलती ही रहेंगी। अभी बहुत शुभकामनाएं हैं आप सभी छात्रों को, बहुत बहुत बधाई। जिन लोगों ने भी रिजल्ट देख लिया है और जो नहीं देख पाए जल्दी से देख लीजिए आप। और अब आपकी पोस्टिंग मिल जाएगी भारत सरकार में, उत्तर प्रदेश सरकार में विशेष रूप से आपको सेवा देना है। तो जिस भी डिपार्टमेंट में आप सेवा करिए, इस बात का ध्यान रखिए कि जिस तरह से एक सामान्य परिवार से निकल करके आपके लिए नौकरी पाना एक बड़ा मुद्दा था, उसी तरह से नौकरी को करना अच्छे से, ईमानदारी से करना, ठीक है ना, ईमानदारी से करना, अच्छे से करना, अपने कार्य के प्रति पूर्ण निष्ठावान होकर काम करना, और आप इस तरह से काम करना कि आपके काम से, आपके इच्छा शक्ति से, आपके दृढ़ संकल्पता से आपका प्रदेश, आपका देश लगातार तरक्की करे और हम सब मिलकर के एक ऐसा उत्तर प्रदेश बना पाएं, हम सब मिलकर के एक ऐसा भारत बना पाएं जिसकी कल्पना शायद हमारे पूर्वजों ने की थी और जिसका सपना शायद हम लोग, हमारी पीढ़ी देखती है। तो बच्चों, सिर्फ सेलेक्ट हो जाना ही जीवन नहीं है। नो डाउट आपने बड़ा संघर्ष किया होगा। 2016 से 2023 सोच करके ही मैं बिल्कुल सिहर जाता हूं, कितना लंबा संघर्ष रहा होगा आपका। 6-7 साल एक किसी जॉब पे आप अटके हुए हैं, क्लैरिफाई नहीं हो रहा कि जॉब उसमें लगेगी कि नहीं लगेगी। आज आपको जॉब मिल गई है, अब उन सब चीजों को भूल जाइए। अब जिस भी विभाग में, जिस भी डिपार्टमेंट में आपकी जॉब लगती है, उस डिपार्टमेंट के कायदे कानून नियमों को समझिए और उत्तर प्रदेश के बेहतरी के लिए, उस डिपार्टमेंट की बेहतरी के लिए आप क्या कर सकते हैं, उसके लिए अपना मोर देन 100% दीजिए। जैसे आप पढ़ते थे ना, तो समय थोड़ी देखते थे, सुबह लग गए दिन रात पढ़े पढ़े हैं क्योंकि नौकरी पानी है। वैसे ही जब जॉब करिए ना तो सुबह लग जाइए तो दिन रात एक कर दीजिए। ये मत सोचिए कि अभी तो हमारा ऑफिस टाइम खत्म हो गया, अब इस काम को टाल देते हैं। ये सोचिए कि इस अच्छे काम से हम अपने प्रदेश को, उत्तर प्रदेश को बेहतर कैसे बना सकते हैं, हम अपने भारत को बेहतर कैसे बना सकते हैं। क्योंकि जो भारत माता के ये बेटे हैं ना, जो यंग ब्लड हैं, जो ये नौजवान लड़के हैं ना, जो आप हैं, जो हम हैं, यही तो भारत का निर्माण करते हैं ना। यही तो भारत को वो बनाएंगे जो भारत बनना चाहता है, जिस आप में ही तो भारत आकार लेता है ना।
तो मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं, मेरा बहुत बहुत आशीर्वाद है और मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं। मैं मन से बड़ा खुश हूं, बहुत सारा कॉन्ग्रेचुलेशंस आपको कि आपको जॉब मिल गई है। अब जॉब मिल गई है तो सब कुछ लाइफ में अच्छा ही होने वाला है, लेकिन बस एक विशेष जगह मैं आपको रोकना चाहूंगा कि सिर्फ जॉब ले लेना ही जीवन नहीं है, उस जॉब को कितने अच्छे से आप निभाते हैं ये बहुत महत्वपूर्ण है। इस नोटिफिकेशन में आगे लिखा हुआ है कि यूपी में जूनियर इंजीनियर की नई वैकेंसीज की क्या संभावनाएं हैं। तो देखिए, वैकेंसी की संभावनाओं पे हमेशा मैं कहता हूं कि जब सामने चुनाव हो तो संभावनाएं बिल्कुल प्रबल होती हैं, सारे जो संस्थाएं हैं वो जागृत हो जाती हैं या कर दी जाती हैं आपके वैकेंसीज निकालने के लिए। और 16 का रिजल्ट आया है, यूपी ट्रिपल एस सी 16 और 18 का वैकेंसी जैसे ही क्लियर होगा, मुझे लगता है कि नई वैकेंसीज भी अनाउंस होंगी। तो संभावनाएं हैं जॉब की, उनसे बिल्कुल बचना नहीं है आपको, और संभावनाएं हैं तो आपको जॉब लेनी ही लेनी है। उसके लिए मेहनत करिए, पढ़ाई करिए, प्रिपरेशन करिए। सामने चुनाव है, वैकेंसीज आएंगी, प्रदेश सरकार की तरफ से वैकेंसीज आपको मिलेंगी, तोहफा आपको मिलेगा। उस तोहफे को लेने के लिए दोनों हाथ बढ़ा के रखिए, कहीं चूक न जाए, कहीं छूट न जाए। तो बिल्कुल संभावनाएं हैं बच्चों, और वो संभावनाएं बिल्कुल आप देखेंगे कि कन्वर्ट होंगी, दिखेंगी आपको बिल्कुल सामने आपके जैसे जैसे समय आगे बढ़ेगा। तो जहां भी हैं, जैसे भी हैं, पढ़ रहे हैं, अगर आप कोचिंग कर रहे हैं या खुद से पढ़ रहे हैं, सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, ऑनलाइन कर रहे हैं, ऑफलाइन कर रहे हैं, जो भी कर रहे हैं, कोई कसर मत छोड़िए, कोई कमी मत छोड़िए। और अगर आपके संपर्क में कोई 2016 का विद्यार्थी रहा हो तो उससे बात करिए, उसके संघर्ष को जानने का प्रयास करिए कि किस तरह से इतने लंबे संघर्ष के बाद एक नौकरी मिलती है और वो नौकरी कितना सुखद अनुभव देती है, कितनी खुशी देती है। खैर, तो बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं, बहुत बहुत बधाई आप सभी छात्रों को। मैं आशा करता हूं, उम्मीद करता हूं कि यूपी सरकार नई वैकेंसीज जल्दी से जल्दी अनाउंस करे ताकि हमारे और बहुत सारे जूनियर इंजीनियर्स के जो छात्र हैं, जो डिप्लोमा होल्डर्स हैं, वो यूपी में एक अच्छी जॉब पा पाएं। बहुत सारे लोगों का सपना होता है अपने प्रदेश में नौकरी करना, तो वो अपने सपने को पूरा कर पाएं, अपने माँ बाप के सपने को पूरा कर पाएं। इससे बड़ी खुशी की और क्या बात हो सकती है। आज के लिए इतना ही वीडियो में बच्चों, फिर मिलते हैं तो कुछ नई बातें करेंगे। Thank you so much, bye bye.